Hello guys, welcome to my YouTube channel. आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो ये प्लांट देख रहे हैं, ये प्लांट का ये फ्रूट है। क्या आपको पता है ये फ्रूट का नाम क्या है? तो चलिए मैं बता देती हूँ, इसका नाम है एलिफेंट एप्पल। तो इसको हमने काट लिया है। आप देख सकते हैं इसके अंदर जो जेली जेली है, तो पहले में जब साबुन या शैम्पू नहीं हुआ करता था तो मम्मी दादी लोग इसे हेयर पर लगाते थे वॉश करने के लिए। अच्छा चलिए इसे हम छील लेते हैं। इसका आउटर पोर्शन और इनर पोर्शन हम दोनों इसे अच्छी तरह से छील लेंगे। तो आज हम इसका बनाने वाले हैं एक dessert, इंडियन जो dessert है स्वीट वाला या फिर स्वीट करी भी कह सकते हैं आप, उसे बनाएंगे हम। तो इसके लिए मैंने इसे काट के अच्छी तरह से वॉश कर लिया चार पांच बार। फिर मैंने इसे सिलपट्टा पे अच्छी तरह से इसे कूट लिया है। मीन्स इसको हाफ इसको हम मैश कर लेंगे। मैश करने के बाद देख सकते हैं कैसा है। तो चलिए हम कढ़ाई बैठा देते हैं। हमारा कढ़ाई गर्म हो चुका है। तो इसमें हम मैं डाल रही हूँ ऑयल। हम मस्टर्ड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया ड्राई चिली और यहाँ पे डाल देने मैंने मस्टर्ड सीड्स। फिर उसके बाद जो हमारा जो हाफ मैश किया हुआ जो Elephant Apple है उसको मैंने डाल देना है। अच्छा, हमारे इसे बंगाली लैंग्वेज में इसे हम कहते हैं चालता। आपके लैंग्वेज में क्या कहते हैं कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइएगा। तो इसे हम कंटिन्यूअस थोड़ा थोड़ा हिलाते रहेंगे और इसमें मैंने ऐड कर दिया है नमक। इस इसमें मैं जगरी यानी गुड़ देने वाली हूँ, इसीलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक ऐड किया है और यहाँ पे मैंने डाल दिया है थोड़ा सा हल्दी। अगर आपका इसका तीखा खाने का भी मन है या तीखा इसका रेसिपी देखना है तो कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइएगा, मैं आपके लिए इसका तीखा वाला भी लाऊंगा, वो भी बहुत टेस्टी होता है। जो ये Elephant Apple है ये बहुत ही हेल्दी होता है और इसे शुगर पेशेंट के लिए खाना बहुत ही अच्छा है। तो इसे मैंने यहाँ पे पानी ऐड कर दिया है। अभी इसे मैं बॉईल होने के लिए छोड़ दूँगी। तो देख सकते हैं इसमें इतना अच्छा सा उबाल आ गया है। देख सकते हैं यहाँ पे मैंने यहाँ पे इतना ज़्यादा भी पानी ऐड नहीं किया है क्योंकि मैं यहाँ पे डालने जा रही हूँ गुड़। तो देख सकते हैं ये गुड़ है।
तो गुड़ को मैं कर दूँगी अभी जादू। ये इसको मैंने मेल्ट कर लिया है, गरम कर लिया है, देख सकते हैं। तो इसको मैं अभी डाल दूँगी मेल्ट करके इसको मैंने छान लिया है ताकि इसमें कोई गंदगी ना रहे गुड़ का। तो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ मेरा जो स्वीट वाला dessert है, बहुत ही टेस्टी होता है, आप सभी घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको सीखना है शॉर्टकट खाना पकाना तो मामपीस चैनल को like and share and subscribe करके ज़रूर जाना। तो इससे मैंने मिक्स कर दिया है, फिर हमारा बनने ही वाला है। फिर इसे मैं थोड़ा सा ढक दूंगी या फिर बिना ढके भी आप इसको लो स्टीम में, मीडियम टू लो स्टीम में इसे उबालने दें। आपके घर में अगर गुड़ ना हो तो आप चीनी भी ऐड कर सकते हैं और यहाँ पे आप ड्राई फ्रूट्स भी यूज़ कर सकते हैं, मगर मैं पका रही हूँ शॉर्टकट। तो यहाँ पे मैंने ज़्यादा कुछ नहीं लिया है, एलिफेंट एप्पल लिया है, हल्दी नमक हर किसी के घर में होता है, ड्राई चिल्ली, सरसों का सीड्स और उसके बाद मैंने यहाँ पे जगरी लिया, उसके लिए आप चीनी ले सकते हैं। तो बातें करते करते हमारा ये बन गया है dessert. तो इसे हम उतार लेंगे अब। तो ये देखिए इसका जो रसीला वाला जूस है बहुत ही स्वीट एंड सोर है, खट्टा भी है, मीठा भी है और हल्का सा तीखापन भी है। तो आप सभी घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आज के लिए बाय।